जीवन में ब्यानीस साल बाद एक मकान बिलाएं बोबी सब्सक्राइब माजूर लोग रही सब्सक्राइब तीनसो शाड़े तीनसो परिवार इधरी जैसा कि हम आपको लगाता जो मत्रा और व्रंदावन की तस्वीरे दिखा रहे हैं अभिफलालम मत्रा में हैं बाद नमबर चार में मत्रा में हैं आप मेरे आसपास जो इलाके देख सकते हैं ये पूरी तरीके से बाद प्रवावित हम इसको आप कह सकते हैं क्योंकि यहां जो मकान है वो 6-7-7 फिड नीचे डूब चुके हैं और लोगों को अपने घरों से पलाइन करना मजबूरी हो गया है और लोगों का सामान जो है वो उनके घरों में ही बंद है यहां करीब तकरीबन साथ गाओं इस इलाके से जुड़ते हैं और यह जो इलाके में लोग है ना बाड से पूरी तरीके से प्रवावित हैं यहां आप देख सकते हैं पूरी तरफ चारों तरफ जो जल मगन है जो बाड का पानी है वो पूरी तरीके से घुस चुका है यह गोपाल आश्रम यहां पर बताया जाता है अखाडा है गोपाल अखाडा है यह आप देख सकते हैं पूरी तरीके से पानी में डूप चुका है और यहां के लोग बहुत परिशान है यहां की जनता जो है वो पूर आप देख सकते हैं मेरे पीचे यह जो आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं कूलर यह पूरी तरीके से पानी में आदे से ज्यादा ये अखाडे के कमरे हैं ये पूरी तरीके से डूप चुके हैं और ये मदद केबल प्रशासन के द्वारा नाव की मदद दी गई है लोगों को खासा प्रशासन से नाराजगी है और कह रहे हैं कि अभी फिलाल कोई ऐसी मदद नहीं आई है जिससे उनका पालन पॉश्ण अच्छे से हो चुके अब चलिए हम नाप कि आपको जो तस्वीर दिखाए हम नीचे कोतरने की कोशिश करेंगे और दिखाएंगे कि और कौन-कौन से इलाके हैं जो बाढ़ से पूरी तरीके से ग्रस्त हैं यहां तकरीवन माना जाए तो यहां तकरीवन तकरीवन 500 से 600 घर जो ऐसे हैं जो पूरी तरीके से पानी में बाढ़ से दूब चुके हैं कोई हेल्प नहीं है हम लोग सब्सक्राइब तो अब हैं यहीं की निवासिया था तीन-चार साल हुए ने अच्छा सेर में नोकरी करते हैं करीब आद में किराह पे रहते थे जीवन में 42 साल बाद एक मकान बनाए वही सब तो अभी आपका मकान में सामान वगेरा सामान सब दूब आपड़ा उ अंदर होगा पानी के अंदर से निगाले नशान से कोई प्राशाशन कोई मदद ने कर रहे हैं कोई वी कुछ नहीं कर रहा है कि वीडियो बनाने वाले लोग है मेरे विनो दगर यह आया नहीं काम से काम आने भी तो ले मिल57 व अभी त आप मजदूर लोग है सब अमारे साथी मगाल बना हुए नहीं अभी तैसिल्दार साभ आये थे तो एंडीर्फ की जैसे मैं देख पा रहा हूं आटी में भी कुछ लगा दी गई हैं एंडीर्फ को अभी आई है सर सुवे से इतने दिन से पानी था इतने तीन दिन से पानी है सोले तारीक को हम लोग यहां से पांच बजे लिख ले थे तो गुटना इतना गोटू-गोटू पानी था जब घबडा गए जब बच्चे के परेसान नहीं तो बच्चों को निकाल के अपना बाहर कि यह अंदाजा नहीं था इतना पानी भरा बरना होता है यहां पर बरना स安क सब्सक्राइब हैं ऑफ कर दो नियुकर कीमयन सब्सक्राइब तर्फ करें दर्फ कुछ नहीं अदिए last week always जुझ मदब नहीं है उप सामन निकालै है यह फालतार मान लगाना हुआ कि दीना ओज लगाल सामन निकालो तो भौत हुआएं जो बूड़ो रहे है पहद निकालना आप पताना कवकेति देर में आइगे और जब तक पाणी जब रहा है तो आप मारी दूबा पूरा है अ हमा कि सब परसानी हुजूर के लोग के लोग किस तरीके से परिशान है प्रशासन के दोरा तीन दिन बाद कुछ टीमें भेजी गई है और NDRF की देखी मैं देख पा रहा हूं पीछे NDRF की टीमें भी अब बोट से लोगों की मदद करने की कोशिच करें लेकिन यहां के लोगों क हुआ यही कहना है कि तीन दिन से तीन दिन हो गए अभी तक कोई टीम नहीं आई थी आज ही साइद NDRF की टीम लगाई गई है और बोट भी बोट जरूर लगा दी गई थी पांचे बोट इस पूरे हिलाके में लगा दी गई है और आप मेरे पीछे देख सकते हैं NDRF की टी अब आपने ऐसी लाउन के लिए तसमें, अपने सामान के लिए वहां कर दो तो प्रशाषन के द्वारे यही कहा गया उनकों कि पहले हम भाद आप लोगों का सामान निकालेंगे तो आप देख सकते हैं NDRF की टीम यहां पर अब लग गई है और अपने बोट से हो लोगों क को संबब मदद हो सकती है वो सरकार प्रशासन अपनी नगर्निघम प्रशासन के दोरा ुप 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 ुप